गुड इवनिंग एवरीवन अभी हो रहा है साढ़े छः। मॉर्निंग में मैंने थोड़ा बहुत शूट किया था, उसके बाद पूरा दिन मैंने कुछ शूट नहीं किया। व्लॉग शूट नहीं किया। एक्चुअली मुझे हॉल वगैरह की वीडियो शूट करनी थी ना तो उसमें मैं थोड़ा बिज़ी हो गई थी, इसलिए व्लॉग कुछ भी शूट नहीं कर पाई। फिर सिद्धार्थ को थोड़ा पढ़ाना लिखाना होता है, उसमें बिज़ी हो गई थी। छः बजे अभी वो ट्यूशन चला गया तो मैंने इधर उधर बात की थोड़ा फ़ोन ऑन से, और उसके बाद मैंने सोचा चलो आप लोग से बात करती हूँ, अब पूरा दिन निकल गया है। तो मॉर्निंग में जो भी मैंने शूट किया वो अभी आप आगे देखोगे, मैंने जो रेसिपी शूट की हैं। अभी मैं सोच रही हूँ क्या बनाऊँ, देखती हूँ जाके कुछ तैयारी करती हूँ, क्योंकि सुबह मैंने बनाई थी दाल मखनी, उसकी रेसिपी अभी आप देखोगे आगे, तो वो रखी हुई है थोड़ी सी। राइस मैंने बनाए थे जीरा राइस, तो मैं ये सोच रही थी कि इन लोगों के लिए तंदूरी रोटी बना देती हूँ, अच्छी लगेगी खाने में, तो उसी की तैयारी अभी मैं शुरू करूँगी। और अभी अभी मैंने वीडियो पोस्ट किया अपना हॉल का, तो मैं कमेंट वगैरह पढ़ रही थी आज की वीडियो के भी और कल जो मैंने पोस्ट की थी उस वीडियो के भी, तो उसमें मुझे दिखा कि आपने अपना बेडरूम की लाइट्स वगैरह नहीं दिखाई, तो वो अभी मैंने शूट कर लिया था वो क्लिप, लेकिन पिछली वीडियो ना बहुत ज़्यादा लंबी हो रही थी, इससे पिछली वाली, तो उसमें मैं ऐड नहीं कर पाई। फिर पिछली वाली में भी कोई स्कोप नज़र नहीं आया मुझे ऐड करने का, तो मैं आज की वीडियो में सब कुछ ऐड कर दूँगी। आप पहले सुबह से जो मैंने शूट किया वो देख के आइए आप, उसके बाद आप देख के आइए बेडरूम का क्लिप, बेडरूम कैसा दिख रहा है अभी। अभी भी मैं कहूँगी बेडरूम पूरा नहीं है, पूरा इसलिए नहीं कहूँगी उसको क्योंकि अभी उसमें बीच में जो पेंटिंग लगानी है ना वो हमें अभी लगानी है, तो उसके बाद अलग सा लुक निकल के आएगा। जब एक बार आपका पूरा मेकओवर कंप्लीट हो जाता है ना तब अलग लुक निकल के आता है। अभी हमारा बेड आ गया, वॉल आ गई, तो मेन जो चेंजेस हैं वो हो गए। अब छोटे छोटे चेंजेस ऐड ऑन है, जैसे कि लाइट्स का हो गया, पेंटिंग का हो गया, कर्टन्स का हो गया। तो कर्टन्स और पेंटिंग इसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा एक्चुअली। अब देखिए मैं ऐसे किसी के साथ तो हम लोग जाकर अपने घर के कर्टन्स फाइनलाइज नहीं कर सकते ना कि मैं किसी फ्रेंड के साथ चली जाऊं और फाइनल करके ले आऊं। उसमें मेरी और मेरे हस्बैंड की दोनों की लाइकिंग ज़रूरी है, तो इसलिए जहाँ जाएंगे हम दोनों साथ में जाएंगे, जिस मार्केट भी जाएंगे साथ में जाएंगे। तो मंडे टू सैटरडे उनको बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है। सिक्स थर्टी सिक्स फोर्टी फाइव पे वो निकलते हैं ऑफिस से और घर पहुंचते पहुंचते आजकल उनको साढ़े आठ से लेकर पौने नौ और कभी नौ भी बज जाता है। तो पहले जो वो साढ़े सात पौने आठ तक, साढ़े सात तो कभी नहीं, खैर पौने आठ तक आते थे वो घर, लेकिन अब वो पौने नौ हो गया है क्योंकि अभी बहुत काम चल रहा है ऑफिस में। बीच बीच में जब कोई प्रोजेक्ट आता है तो उसका काम ऐसे ही हो जाता है, तो अभी बैक टू बैक आए ही जा रहे हैं और वो चल ही रहा है काम। तो उनका समझिए सुबह से लेकर शाम तक का सारा समय तो ऑफिस में निकल जाता है।
एक उनको संडे मिलता है तो संडे के दिन भी मतलब हम इतना नहीं रखते हैं कि एकदम बर्डन ही बना लिया कि यहाँ जाना है, वहाँ जाना है। तो हमारा कोई भी काम ना थोड़ा स्लो चलता है। ऐसा नहीं हो पाता है हमारे में कि ऐसे अब बेड का फाइनल हो गया, बेडरूम का ये कलर वगैरह हो गया तो फटाफट जाके पर्दे भी लगा दिए, फटाफट ये भी कर दिया। हमें टाइम इसीलिए लगता है क्योंकि वीक में सिर्फ एक दिन मिलता है और उसमें भी हर समय ना बाहर जाने का मूड नहीं होता है। मेरा हो सकता है क्योंकि मैं घर में रहती हूँ, लेकिन हस्बैंड का थोड़ा रहता है कि घर में रहें। तो पिछले संडे हम भागीरथ पैलेस गए। <clears throat> लाइट ना बहुत ज़्यादा, मतलब मेरी लाइकिंग के हिसाब से मुझे तो लाइटें पसंद आई हैं, लेकिन हस्बैंड की लाइकिंग के हिसाब से उनको जैसे चाहिए था वैसे नहीं मिली है लाइट। उनको वॉल हाईलाइटर चाहिए था तो वो उनके हिसाब से नहीं हो पाया है। तो लाइट्स हम चेंज भी करते रहेंगे। तो अभी के लिए हमने ये लगा दी हैं क्योंकि पूरी मार्केट हमने घूम ली थी, जितनी भी शॉप्स खुली थी उनमें हमें सबसे अच्छा यही ऑप्शन लगा हमारे लाइकिंग के हिसाब से और हमारे जो भी वहाँ पे अलमीरा वगैरह का सीन था, मैंने बताया वीडियो में, आप आगे देखोगे उसके हिसाब से। तो लाइट सही है, आप बताना आपको लाइट कैसी लगी है। अब हम पेंटिंग जो है ना ऑनलाइन खूब सारी देख रहे हैं, रोज़ देख रहे हैं, लेकिन अभी फाइनल नहीं हुई है। और मुझे आप बताइएगा कि अगर ऑनलाइन मुझे कर्टन्स मंगाने हो तो मैं कहाँ से मंगा सकती हूँ, आप लोग मुझे आइडिया देना, क्योंकि कर्टन्स मुझे आ, मंगाने हैं, चेंज करने हैं। 100% येलो कर्टन्स तो उसमें रह नहीं सकते। तो अब मैं सोच रही हूँ कि अगर ऑफलाइन हम लेते हैं तो वही संडे हमको टाइम लगेगा, आ, उसमें भी बहुत सारे काम होते हैं भाई, कैसे मैनेज होगा पता नहीं। बट ऑनलाइन का अगर कोई आपके पास एक्सपीरियंस है तो मुझसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फ़िलहाल आप सुबह तक का व्लॉग देख के आइए और मैं जा रही हूँ किचन में खाना बनाने।
पिछले कुछ टाइम से ना सारा रूटीन इधर उधर हो रखा है। बेशक आपको वीडियोस में लगता हो कि नॉर्मल रूटीन चल रहा है, बट एक्चुअल में नॉर्मल नहीं चलता है। तो मखाने भी खाए हुए मुझे लगता है काफ़ी टाइम हो गया, मुझे याद भी नहीं था मखाने हैं पेंट्री में या नहीं। थोड़ी बहुत कल पेंट्री सही करी तो मखाने दिखे, ड्राई फ्रूट्स वगैरह दिखे, तो मैंने फिर से इनको भिगो के रखना शुरू कर दिया है आज से ही। तो अपनी मेथी पानी को भिगोया है मैंने, ड्राई फ्रूट्स भिगोए हैं, साथ ही दाल मखनी बनाए हुए मुझे लग रहा है साल डेढ़ साल दो साल हो गया शायद। तो वो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे भिगो करके रख दिया था राजमा और उड़द दाल। साथ ही ये जो आप देख रहे हैं ये किनुआ है, किनुआ और उड़द की दाल मैंने इक्वल क्वांटिटी में रात को भिगो के रख दिया था। इनका मैं अभी सुबह डोसा बनाने वाली हूँ और ये सिद्धार्थ को मैं टिफ़िन के लिए देने वाली हूँ। सबसे पहले हम प्याज टमाटर की चटनी बना रहे हैं। तो सरसों के तेल में थोड़ा सा सरसों डाला, उसके बाद दाल, उड़द और चने की डाल दी है। एक मैंने इसमें तीखी वाली मिर्च डाली है, थोड़ी सी मैंने हींग डाली है। ये वाली मिर्च यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो हरी मिर्च भी आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसका कलर भी चटनी में अच्छा आता है काफ़ी। फिर मैंने स्लाइस किए हुए प्याज डाल दिए, करी पत्ता डाल दिया और इसको थोड़ा सा भून लिया है मैंने। मीडियम साइज़ के दो टमाटर ले लिए हैं और इसको मैंने इसके अंदर डाल दिया है। थोड़ा सा सॉल्ट डाल करके हम इसको ढक करके पकने के लिए चढ़ा देंगे कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए। मीन वाइल यहाँ पे इसको मैंने वॉश करके तीन चार पानी से रख लिया है किनुआ और उड़द की दाल तो ये मैं मिक्सी में डाल करके पीस लूँगी और इसको फर्मेंटेशन की ज़रूरत नहीं है, तुरंत आप इसको बना सकते हो। साथ ही मैंने इसमें चुकंदर डाल दिया तो या तो चुकंदर डाल दो, गाजर डाल दो, पालक डाल दो, आप कुछ भी वेजी इसमें ऐड कर सकते हैं और चाहें तो नहीं भी ऐड कर सकते हैं। और बस अच्छे से इसको पीस लिया एकदम महीन करके। पहले मैंने ट्राई किया इसको नॉनस्टिक पैन में तो नॉनस्टिक पैन में देखिए क्या दिक्कत हो रही थी, ये मतलब चिपकता है ना डोसा थोड़ा सा बैटर फैलाते समय चिपकना चाहिए, तभी वो शेप आती है, पतला सा डोसा बनता है। तो इसमें थोड़ा मोटा बन गया चीला टाइप का तो मैंने सोचा चलो आयरन का तावा ट्राई करते हैं। तो इसके अंदर डोसा खूब अच्छे से फैला, देखिए ऐसे होना चाहिए थोड़ा थोड़ा चिपकेगा तभी तो वो अच्छे से स्प्रेड होगा और नॉनस्टिक में क्या है उठने लगता है तो आप ज़्यादा फैला नहीं पाते हो। बट इसमें ये पूरा डोसा फेल हो गया because ये चिपक गया तो ये छूट ही नहीं रहा था। उसके बाद फिर मैंने क्या किया ये डोसा आपने सोचा होगा मैंने कैसे बनाया तो ये डोसा बनाने के लिए मैंने बैटर को काफ़ी पतला कर लिया। तो जब पतला किया ना तो वो अच्छे से फैल रहा था नॉनस्टिक में, लेकिन आयरन के पैन में अच्छे से ये काम नहीं हुआ। तो आयरन में ना करके नॉनस्टिक में करना, लेकिन बैटर को थोड़ा पतला कर लेना। तो ये वाला जो चीला टाइप का बना था ना, ये सिद्धार्थ को मैंने दिया चटनी के साथ साथ में दो बादाम मैंने उसके लिए रखे हैं और ये उसका टिफ़िन हो गया और साथ में मैंने उसको दिए हैं रोस्टेड मखाने जो मैंने रात ही फ्राई करके रख दिए थे। चलिए बनाते हैं दाल मखनी जो एकदम सिंपल वे में हम बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे देसी घी ले लिया है, इसके अंदर शाह जीरा मैंने ऐड किया है। दो तेज पत्ता और दालचीनी का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। तो थोड़ी सी जो स्वीट वाली दालचीनी होती है वो आप इसमें ऐड कर दें। फिर हम डालेंगे दो बड़े टेबलस्पून भर करके जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसके साथ में ही रेड चिली का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और तीखी वाली दोनों मिक्स करके आपको डालनी है। कश्मीरी थोड़ी ज़्यादा, तीखी अपने स्वाद के अनुसार आप ऐड कर दीजिए। अब इन सारी चीज़ों को मिला के आप अच्छे से भून लीजिए। थोड़ा एक दो चम्मच पानी भी आप इसमें ऐड कर देंगे तो कोई चीज़ जलेगी नहीं। अच्छे से भून लीजिए। जब तेल सेपरेट होने लगेगा तब हम इसके अंदर मिलाएंगे दाल मखनी का मसाला। तो ये मुझे पता नहीं कौन से ब्रांड का एम डी एच का है या एवरेस्ट का है, बस काफ़ी दिन से रखा हुआ है तो याद ही नहीं कौन से ब्रांड का है। बस आप कोई ब्रांड का भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो दाल मखनी मसाला वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम मैंने इसमें यूज़ किया है। ये काफ़ी तीखा होता है तो इसको संभल के ही यूज़ करें। काफ़ी तीखी तीखी दाल मखनी इससे बनती है। सारे मसाले अच्छे से मिला करके मैंने भून लिए हैं और फिर मैंने इसके अंदर प्यूरे ऐड कर दिया है।
यहाँ पे आप देख ही सकते हो कितना अच्छा, कितना बढ़िया कोरमा टाइप का ये बन गया है। तो अभी हम इसके अंदर सबसे पहले ऐड करेंगे जो हमने उड़द और राजमा बॉईल करके रख लिया है ना, तो थोड़ा सा वो ऐड करेंगे और एक मैशर की हेल्प से ना एकदम इसको पेस्ट कर दीजिए, आप अच्छे से मैश कर दीजिए तो ये बहुत अच्छा बेस क्रिएट कर देगा दाल मखनी के अंदर। एकदम घुली घुली क्रीमी क्रीमी दाल मखनी इससे बनती है। उसके बाद ये सारा जो मिश्रण है उठा के दाल मखनी में आप ऐड कर दो और ये ऐड करने के बाद आपको धीमी आंच पे या एक उबाला आ जाए उसके बाद धीमी आंच पे आप इसे कम से कम पंद्रह मिनट अट्ठारह मिनट तक धीमा धीमा आप इसको पकाते रहिए। बहुत अच्छा फ्लेवर और चिकनापन आ जाता है इससे। थोड़ा गर्म करके मैंने पानी भी ऐड कर दिया, मुझे कम लग रहा था। और बस इसको अब हम थोड़ा उबाल लेंगे दस एक मिनट तक अभी और फिर इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए हमारा जीरा राइस भी बनके तैयार हो गया। तो शाह जीरा, नमक और थोड़ा सा देसी घी डाल करके मैंने ये जीरा राइस बनाए हैं। दाल मखनी अभी हमें और पकानी है, लेकिन 10-11 मिनट के बाद मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया बटर लगभग वन एंड हाफ़ टेबल स्पून तक। साथ ही गरम मसाला ऐड किया है, क्रीम डाली है टू टेबल स्पून तक। साथ ही इसके अंदर मैंने कसूरी मेथी को ऐड किया है तो उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसके बाद आप इसको छः सात मिनट और धीमी आंच पे कुक कर लीजिए और बस आपकी दाल मखनी बनके तैयार हो जाएगी। ये बिल्कुल सिंपल वर्जन है, बहुत आसान सा वर्जन है, तो आप इसको सुबह सुबह की भाग दौड़ में भी आराम से बना सकते हो। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ बेडरूम की लाइट।
तो ये हैं लाइट्स, आपको लग रहे होंगे क्या डंडे से हैं, तो लाइट जला के आपको दिखाती हूँ कि ये इस टाइप की लाइट्स हमने ली हैं। बिल्कुल स्लीक स्लिम सिंपल हमको चाहिए थी। आ, सिंपल वैसे भी हम ज़्यादा प्रेफर कर रहे थे और दूसरा रीज़न सिंपल लेने का ये था कि <laughs> दिखाती हूँ मैं आपको, ये था। अगर हम बहुत ताम झाम वाली ऐसे बल्ब और ऐसे वाली लाइट लेते ना तो ये अलमीरा हमारी बिल्कुल खुलती नहीं। अभी भी इसमें थोड़ा सा ना ये टच हो रही है, फिर भी ये है कि आ, ये आराम से खुल जाएगी, एक्सेस आराम से होगा और ये ड्रॉर भी खुल जाएगा। अगर ये एक इंच भी बड़ी होती ना, ज़रा सा भी बड़ी होती तो ये ड्रॉर नहीं खुलता। तो इसी वजह से हमने एकदम स्लीक डिज़ाइन लिया है। और ये बेटा वहाँ के ऑन करना है एक बार, सिर्फ उस साइड के ऑन करो एक बार। तीन तरह की लाइट्स हैं इसमें।
इसको मैं ऐसे बंद करूँ तब इसका प्रॉपर लुक आता है। इसमें तीन तरह की लाइट है, एक है वार्म, एक है नेचुरल वाइट और हाँ ये जला के भी दिखा रहा है चेंज कर करके इस तरीके से। तो तो आप अपने मूड के हिसाब से ना इनको चेंज कर सकते हो।
नेक्स्ट
ये सबसे अच्छी बात है कि जैसा आपको अपना मूड रखना हो उस हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। और इवनिंग में ना, इवनिंग में ये इतनी सुंदर लगती हैं, कोई भी लाइट नहीं जलाओ, बस यही दो जला दो तो इतना अच्छा लुक आता है। ये पर्दे सारे बाय the way change करने हैं, अभी ये महा गंदे हो रखे हैं ये पर्दे, तो इनको मैं अभी उतार नहीं रही हूँ, इनको उतार के मैं नहीं ही लगाऊंगी, फिर इनको वॉश करके मैं किसी को दे दूँगी। तो ये है पूरा लुक, पूरा नहीं है अभी, इसमें काफ़ी कुछ बाकी है। बीच का जो पोर्शन पे हमें जो लगाना है उसकी सर्च जारी है। और ये बेडशीट भी ऑब्वियसली मैच नहीं कर रही, मैंने ऐसे बिछा दिया था। तो सब कुछ जब ऑल टुगेदर सारा सामने आएगा ना तो अच्छा लगेगा बहुत। मुझे साइड टेबल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, बहुत ही ज़्यादा। मैंने इसको मैंने इसको साइड टेबल बनाया हुआ था, इसमें मैं अपना सारा सामान रखती थी, तो अब मुझे साइड टेबल मिल गया है।
मुझको भी।
हालांकि मैंने अभी पन्नी नहीं उतारी, एक बार घर में सफाई हो जाए पूरी तरीके से तभी मैं हटाऊंगी। ये दोनों जो ड्रॉअर हैं इनको खुलने में थोड़ी सी दिक्कत पेश आ रही है, बट ये है कि इनमें एक्सेस है, ऐसा नहीं कि एकदम बंद हो गए हैं।
वहाँ पे मैं अपना सामान छुपाऊँ।
और ये मैंने ऐसा बनाया बनवाया है कि मैं इसको आसानी से मूव कर सकूं, ये बहुत भारी नहीं है, एकदम हल्के हल्के हैं, तो ज़रा सा आगे करके आप इनको हटा के इसको और हाँ बहुत आसानी से आप इसको मूव कर सकते हो।
ये देखो गाइस एक हाथों से उठा सकता हूँ मैं इसे। और ये देखो गाइस ये थोड़ी मोल्डिंग है।
तो सुबह की भी क्लिप आपने देख ली और इवनिंग का, इवनिंग से ही मैंने स्टार्टिंग किया था तो वो बिगनिंग आपने देख लिया है। थोड़ा सा ये वीडियो आगे पीछे हो गया है, बट ये फिर से हम इवनिंग पे भी आ गए हैं। दाल मखनी सुबह की रखी हुई थी और चावल तो बना ही था सुबह। और मेरे घर में सबको, मुझे भी सबसे ज़्यादा जो पसंद है ना वो हस्बैंड को पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है दाल रोटी, गरम गरम दाल, उसके साथ जो तंदूरी रोटी मिलती है ना उनको बहुत पसंद आती है। सिद्ध को भी बहुत पसंद है, मतलब कोई सब्ज़ी कोई कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ दाल रोटी। तो मैंने प्लान किया कि चलो गेहूं के आटे से ही घर पे वो जो तंदूरी रोटी बनाते हैं ना, तवा उल्टा करके नान स्टाइल, मैं वैसे बना देती हूँ। तो बस उसका आटा यहाँ पे मैंने लगा के रख दिया। और फिर मेरे पास काफ़ी टाइम था, बहुत ज़्यादा कुकिंग मुझे करनी नहीं थी, तो मैंने सोचा COOKIES बनाते हैं क्योंकि सब कुछ ऑलमोस्ट मेरे घर में रखा हुआ है। तो सबसे पहला जो हमने काम किया, यहाँ पे बटर लिया है 115 ग्राम, 115 ग्राम बटर है हमारे पास, और इसमें हम मेज़र करके लेंगे। तो मैंने कब से नहीं किया है, मैंने कुछ चीज़ें स्पून से की हैं और कुछ चीज़ें मैंने वेट के हिसाब से की हैं। तो मैदा मैं यहाँ पे ले रही हूँ 170 ग्राम और बटर मैंने लिया था 115 ग्राम। उसके बाद हम क्या करेंगे, चीनी नहीं है मेरे पास वैसी वाली जिससे बेकिंग होती है तो यहाँ पे जो नॉर्मल चीनी है उसमें थोड़ा सा मैंने गुड़ भी मिक्स कर लिया है। और ये मैंने एक कप दोनों गुड़ और चीनी मिला के लिया था, लेकिन COOKIES काफ़ी मीठी हो गई थी तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप थ्री फोर्थ कप ही शुगर लो या उससे भी कम, क्योंकि हमारे टेस्ट के हिसाब से बहुत मीठी हो गई थी तो थोड़ा कम शुगर लेना आप। तो शुगर मैंने पीस लिया था, इधर मैंने ये बटर को भी मेल्ट कर लिया था। बटर और शुगर दोनों को मैंने मिक्स कर दिया है एक बड़े से मिक्सिंग बाउल में। कुकी के डो में ना बहुत ज़्यादा मिक्सिंग की ज़रूरत नहीं होती है तो जितना बस ये दोनों चीज़ें मिक्स होने में टाइम लगाए ना, उतना ही आप इसको मिक्स कीजिए और फिर इसको आप अलग कर दीजिए। अभी हम क्या करने वाले हैं, अभी हम इसके अंदर डालेंगे दो टेबलस्पून पानी। पानी भी आप डाल सकते हैं, दूध भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो दो टेबलस्पून पानी जाएगा, साथ ही इसमें जाएगा वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और साथ में थोड़ा सा ऑयल और एक बड़ा चम्मच तक आप इसमें वनीला एसेंस ऐड कर सकते हैं। तो वो मैंने डाल लिया है। एक छोटा चम्मच भी ऐड कर सकते हैं, बट मुझे वनीला का फ्लेवर बहुत पसंद है, तो जहाँ वन टीस्पून की रिक्वायरमेंट होती है मैं वन टेबल स्पून भी डाल देती हूँ। उसके बाद ड्राई इंग्रेडिएंट्स के लिए मैंने यहाँ पे मैदा ले लिया है, इसमें वन टेबल स्पून मैंने डाल दिया है कॉर्नफ्लोर, साथ ही वन टीस्पून इसमें जाएगा बेकिंग सोडा। तो बेकिंग जो पाउडर है वो हमने पहले डाला है, लिक्विड के साथ उसको मिक्स कर लिया और बेकिंग सोडा हमने बाद में डाला है। तो दोनों चीज़ों का इस्तेमाल आपको करना है और उसके बाद इसको अच्छे से छान करके आप मिक्स कर लीजिए इसको। फिर आप डार्क चॉकलेट ले सकते हैं, या तो चॉकलेट का बार लेके उसको कट कर लीजिए, या ऐसे चॉकोचिप्स मिलते हैं, आप इनको यूज़ कर सकते हैं। कन्वीनियंट यही होते हैं यूज़ करने में। तो ये मैंने इसमें ऐड कर दिए। अब छोटा-छोटा आपको COOKIES बनानी है। आ, मैं ये पहली बार बना रही थी ये वाली COOKIES ना, तो मुझे नहीं पता था ये इतनी ज़्यादा एक्सपेंड होंगी। मुझे लगा थोड़ा बहुत ये बढ़ेंगी, पर ये जितना साइज़ आप यहाँ पे देखोगे ना, इससे ढाई गुना, कुछ कुछ तीन गुना बढ़ गई थी COOKIES. तो आप थोड़ा थैंकफुली मैंने काफ़ी गैप करके COOKIES रखा था, तो वैसे ही आपको थोड़ा गैप करके ना कम कम बेकिंग ट्रे में आपको लगा देनी है। तो ऐसे COOKIES आपको रफली ऐसे बनाना है और ऊपर से थोड़े ऐसे चॉकोचिप्स आप लगा दोगे ना तो एकदम बाहर जैसी लगती हैं देखने में। और इनको ना इमीडिएट बेसिस पे आपको ओवन में नहीं डालना होता है, पहले आपको इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में डाल देना होगा, ठंडा कर लेना होगा मतलब। तो आप forty to forty five minutes के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिए।
तब तक मैं इधर ना रोटी बना रही हूँ। आटा तो थोड़ा सा रेस्ट कर ही चुका था, थोड़ा क्या काफ़ी देर हो गया था उसको रेस्ट करते करते। थोड़ा सा कलौंजी डाल करके मैं ऐसे नान स्टाइल में ये तंदूरी रोटी बना रही हूँ और इतना मन मन से खाया है ना सबने खाना। दाल और रोटी ना एक अलग ही सेटिस्फेक्शन देता है। दाल चावल तो अच्छा लगता ही है, बट सिर्फ दाल हो और रोटी हो, कोई सब्ज़ी वब्ज़ी नहीं चाहिए। प्याज, हरी मिर्ची, थोड़ा सा नींबू का रस दाल में डाल लो, घी लगी रोटी हो तो मुझे लगता है और कुछ चाहिए ही नहीं, आप पेट भर के दाल रोटी खा सकते हो। तो ये तो थोड़ी फिर भी मसाले वाली दाल थी, काफ़ी चीज़ें डाल के बनाई गई है, लेकिन नॉर्मल जो सिर्फ लहसुन के छौंके वाली दाल होती है ना, उसके साथ भी आप रोटी खा के देखो, खाली लहसुन के छौंके वाली दाल, रोटी और प्याज, इतना सेटिस्फेक्शन मिलता है ना उस खाने से कि मैं क्या बताऊँ। सबके खाना वगैरह खाने के बाद ना मैंने COOKIES भी रख दी थी अवन के अंदर। मेरी वाली COOKIES ना काफ़ी बड़ी बड़ी थी तो मैंने इनको 170 डिग्रीज़ पे 14 मिनट के लिए रखा है, लेकिन अगर छोटी छोटी COOKIES आप बना रहे हो तो 12 एक मिनट एकदम परफेक्ट होगा। जब ये गर्म रहेंगी ना तो छूने में आपको थोड़ी गिलगिली सॉफ्ट लगेंगी, लेकिन जब ये ठंडी हो जाएंगी तो एकदम क्रिस्पी करारी हो जाएंगी।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, कितना ऑयली फेस लग रहा है मेरा इससे। एक्चुअली अभी ना नेक्स्ट डे हो गया है, सिद्धार्थ का आज असेंबली था स्कूल में, मतलब छोटा छोटा परफॉर्म, पूरी क्लास ही इन्वॉल्व थी उसमें, अलग अलग छोटे छोटे परफॉर्मेंस थे। तो मैं जस्ट अभी आई हूँ, आधा घंटा लगना था उसमें लेकिन लग गया एक घंटा। सेवन थर्टी गई थी मैं और एट थर्टी हो रहा है अभी। तो उसको मैंने इडली बना के दी थी, खूब सारा कैरेट एंड बीटरूट डाल के, वही मैंने थोड़ी एक्स्ट्रा बनाई थी। तो हस्बैंड के लिए वही फ्राइड इडली मैं अभी करने जा रही हूँ जल्दी से, क्योंकि लेट हो गया, प्रॉपर खाना तो मैं बना नहीं पाऊँगी। और चाय नहीं पी है मैंने, तो मुझे इतना ज़्यादा क्रेविंग लग रहा है चाय का। था उसके स्कूल में चाय, लेकिन रुक के पीता कौन, जल्दी से घर आके खाना वाना का तैयारी करना था।
और बस यही मैंने सिद्धार्थ को भी टिफ़िन में दिया था और यही हस्बैंड के लिए भी हो रहा है, क्योंकि आते आते मुझे बहुत लेट हो गया था असेंबली में। आ, मतलब इतना टाइम नहीं था कि मैं कुछ प्रॉपर खाना बना पाऊँ, इसीलिए मैंने थोड़ी इडली ज़्यादा बना ली थी कि जस्ट इन केस मैं टाइम पे नहीं आ पाई तो मैं इनका यूज़ कर लूँगी। और ये हेल्दी भी हैं, सूजी वाली हैं वैसे तो ये, लेकिन इसमें खूब सारा कैरेट, दो कैरेट डाला था मैंने और आधा मैंने इसमें चुकंदर यूज़ किया था। तो इनको मैं लंबा लंबा कट कर लूँगी और इसको तड़का दे दूँगी मैं। इसी पैन में ना मैंने सिद्धार्थ को इडली बना के दिया था तो सेम पैन के अंदर मैंने थोड़ा सा राई ले लिया है। इसमें हम करी पत्ता ऐड कर देंगे, हरी मिर्ची स्लिट की हुई आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद फिर जो इडली है ना, जो हमने कट करके रखी है, वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। सारे फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए एक छोटा चम्मच से भी कम चीनी या फिर गुड़ का आप इसमें ऐड कीजिए। बहुत अच्छा लगता है, बैलेंस हो जाते हैं फ्लेवर, मीठा नहीं लगता है बट सारे फ्लेवर बैलेंस रहते हैं। लाल मिर्च का पाउडर आप इसमें ऐड कीजिए और नमक ऐड कर दीजिए एक दो चुटकी। और वैसे तो हम मैंने बैटर में नमक डाला था तो फिर भी आप लेकिन एक दो चुटकी ऐड ज़रूर करें। फिर मैंने अमचूर का पाउडर इसके ऊपर से स्प्रिंकल कर दिया बढ़िया से और अच्छी तरीके से हम इसको फ्राई कर लेने वाले हैं लगभग दो मिनट तक। तो यही थी आज की वीडियो। होपफुली आज की ये सारी रेसिपीज़ आपको पसंद आई होंगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बेडरूम की लाइट कैसी लगी है मुझे बताइएगा ज़रूर। बाकी ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.